नमस्कार दोस्तों, competition Community के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। FTR वीडियो सीरीज में छत्तीसगढ़ के एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक छत्तीसगढ़ का आर्थिक सर्वेक्षण लेकर हमने आपसे पिछले सप्ताह मुलाकात की थी। उन मुलाकातों में हमने कुछ चैप्टर पर आधारित प्रश्न देखे थे। प्रश्न देखते हुए हमने उसकी एक संक्षिप्त व्याख्या भी देखी थी। आज इस वीडियो पर हम चैप्टर पांच डिस्कस करेंगे, सरकार के लोक वित्त पर आधारित। तो सबसे पहले हम यही बात करते हैं कि यह लोक वित्त पर हम पढ़ेंगे क्या। देखिए, जब लोक वित्त कहा जाए, पब्लिक फाइनेंस, तब सरकार के वित्त नियोजन पर कुछ बात होने वाली है, या फिर आप कह सकते हैं सरकार की राजकोषीय नीति पर बात करेंगे, और अगर एकदम ही आसान शब्दों में कहा जाए तो बजट पर हम बात करेंगे। राजकोषीय नीति को ही आप पब्लिक फाइनेंस पॉलिसी कह सकते हैं और उसे ही आप बजटरी पॉलिसी भी कह सकते हैं। राजकोषीय नीति को अगर परिभाषित किया जाए तो शाब्दिक अर्थ के आधार पर आप इसकी जानकारी देख सकते हैं। राजकोषीय नीति, राज शब्द इंगित करता है सरकार को, कोष इंगित करता है सरकार की आय और व्यय को, और नीति इंगित करता है प्लानिंग को, योजना को। तो सरकार की आय एवं व्यय से संबंधित योजना को ही हम राजकोषीय नीति कहते हैं। इन नीति के माध्यमों से सरकार सामाजिक आर्थिक उद्देश्यों की पूर्ति करती है, क्योंकि सरकार को उत्तरदायित्व तो सौंपे गए हैं समाज कल्याण करने के लिए। अब बात यह आती है कि सरकार इन नीतियों के माध्यम से अपने इन उत्तरदायित्वों का निर्वहन कैसे कर पाती है। तो सरकार इन नीतियों पर मात्रात्मक के साथ साथ गुणात्मक बिंदुओं पर भी ध्यान लगाए रखती है। मात्रात्मक और गुणात्मक बिंदुओं से तात्पर्य यह है, तो जब भी सरकार अपनी आय पर योजना बनाएगी, जैसे मान लेते हैं कि कितना कर हमें लाना है, तो अगर योजना कुछ ऐसा होता है कि आने वाले वर्ष पर हम 17 लाख करोड़ रुपए टैक्स के रूप में या कर के रूप में हम अर्जित करेंगे, यह हो गया उसका मात्रात्मक परिदृश्य। लेकिन जब सरकार ये जो मात्रा है उसे लाएगी कैसे, उसे अर्जित कैसे करेगी, अर्थात किन लोगों पर किस प्रकार का भार लगेगा, किस वस्तु पर अधिक होगा, किस वस्तु पर कम कर का भार लगाया जाएगा, ये सारी ही चीजें उसके गुणात्मक बिंदुओं को दर्शाती है। तो चलिए, इस तरीके से राजकोषीय नीति को जब हमने समझा, तो अब हम आ जाते हैं छत्तीसगढ़ की राजकोषीय नीति वाले चैप्टर, अर्थात पांचवा चैप्टर लोक वित्त छत्तीसगढ़ का आर्थिक सर्वेक्षण। ध्यान रखिएगा, इस लोक वित्त वाले चैप्टर पर सिर्फ 2018-19 के बजटरी एस्टीमेट वाले आंकड़ों को हम चर्चा में रखेंगे अपने प्रश्नों में। साथ ही आपको यह भी ज्ञात होगा कि अभी जो हमारा वर्तमान वर्ष है इसकी भी बजट आ चुकी है, 2019-20 बजटरी एस्टीमेट, तो उनके भी आंकड़े आपको याद में रखने हैं। अब चूंकि हम छत्तीसगढ़ के आर्थिक सर्वेक्षण पर चर्चा करने वाले हैं, तो सिर्फ हम चैप्टर फाइव पर दिए गए आंकड़ों पर ही आधारित प्रश्न यहां पर देखने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले प्रश्न से। सबसे पहला प्रश्न कहता है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। कथन एक है, 2018-19 बजटरी एस्टीमेट में राजस्व प्राप्ति बहत्तर हजार आठ सौ सड़सठ करोड़ राशि अनुमानित है।
और दूसरा कथन कहता है 2018-19 बजटरी अनुमान में पूंजीगत प्राप्ति दस हजार दो सौ अट्ठाईस दशमलव एक छह करोड़ राशि अनुमानित है। तो चलिए इस प्रश्न पर हम जाएं, उसके पहले कुछ मूलभूत जानकारी से अवगत हम आपको कर देते हैं। देखिए, जब भी आप ये वर्ष देखें 2018, 19, 19, 20, कोई भी वर्ष दर्शाकर जब आपसे आंकड़े पूछे जाते हैं तो उन वर्षों के सामने कैपिटल लेटर से कुछ दर्शाया जाता है, जैसे बीई, पीई और आरई। तो चलो इस पर हम बात कर लेते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, जब भी बजट बनाया जाता है तो लगभग तीन प्रकार के आंकड़े सामान्य रूप से हम देखते हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि 2017-18 के सामने ए लिखा हुआ है, 2018-19 के सामने मान लीजिए पीई लिखा हुआ है और 2019-20 के सामने मान लीजिए बीई लिखा हुआ है। तो जब ये ए शब्द आप देखें तो यह वास्तविक आंकड़े या फिर एक्चुअल को शो करेगा। जब आप ये पीई देखें तब यह प्रोविजनल एस्टिमेट को शो करेगा या फिर आप इसे अस्थायी आंकड़े भी कह सकते हैं। और जब आप बीई देखेंगे तब ये बजटरी एस्टिमेट को शो कर रहा होगा, बजटीय अनुमान। तो क्या है, तो जरा देखते हैं। मान लेते हैं कि 2018-19 के वित्तीय वर्ष पर हम बैठे हुए हैं फरवरी 2019 पर। अभी वित्तीय वर्ष समाप्त नहीं हुआ है क्योंकि मार्च में समाप्त होगा, लेकिन फरवरी के दौर पर या फरवरी के समय काल पर आप बैठे हुए हैं और आने वाले साल के लिए आप योजना बनाने वाले हैं। आने वाला साल कौन सा हो जाएगा? 2019-20। कैसी योजना आप बनाने वाले होंगे? आप यह योजना बनाएंगे कि आने वाले साल पर हम कितनी आय अर्जित करेंगे और उन आय के आधार पर हम कितने व्यय और कहां पर करेंगे। तो इस प्रकार से आप प्लानिंग करेंगे आने वाले साल के लिए। लेकिन वो साल कौन सा होगा जब आप प्लानिंग कर रहे होंगे? वो साल होगा मान लीजिए 18-19 का, लेकिन प्लानिंग हो रही है 2019-20 की। तो जब 2019-20 की आप प्लानिंग कर रहे हैं, यानी कि भविष्य काल पर बात हो रही है, तो वहां पर जो आंकड़े दर्शाए जाते हैं वो ऐसे अनुमान होते हैं कि भाई 2019-20 पर हम इतनी आय लाने वाले हैं और इतने व्यय करने वाले हैं। तो यहां पर लिखे हुए जो आंकड़े आपको दिखेंगे बीई के सामने, यह भविष्य काल को दर्शा रहा होगा या फिर दर्शा रहा होगा कि 2019-20 पर हम इन आंकड़ों पर अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए प्लानिंग किए थे। 2018-19 पर जो आंकड़े दिखेंगे उसे प्रोविजनल एस्टिमेट इसलिए कह दिया जाता है क्योंकि इस पूरे 2018-19 के आंकड़े अभी तक हमारे पास नहीं आए हैं, क्योंकि अभी तो वित्तीय वर्ष समाप्त तो हुआ भी नहीं है। तो अगर हुआ नहीं है तो इसके पूरे आंकड़े आएंगे नहीं, और जितने भी आपके पास आंकड़े आएंगे मान लीजिए दिसंबर जनवरी तक के, उन आंकड़ों को आप अस्थायी आंकड़े कह रहे हैं, क्योंकि जब साल खत्म होगा तब स्थायी आंकड़े आपके पास पहुंच सकते हैं।
फिर अगर आप 2017-18 की बात करें तो वहां पर एक्चुअल आपको देखने को मिलेगा, यह वास्तविक आंकड़ों को दर्शाएगा क्योंकि यह वित्तीय वर्ष बहुत पहले ही समाप्त हो चुका है। तो इस आधार पर अगर मैं कहूं कि 2019-20 के लिए बजट बनाना है तो 2019-20 के सामने जितने भी आंकड़े होंगे और 2019-20 के सामने लिखा हुआ बीई यह बता रहा होगा कि इन आंकड़ों को डिसाइड किया गया था इस साल के लिए। जिस साल पर बैठकर मैं 2019-20 के आंकड़े बनाऊंगा उस साल के सामने पीई शो हो रहा होगा अस्थायी आंकड़े, क्योंकि वह वित्तीय वर्ष अभी समाप्त नहीं हुआ था। और जिस वर्ष पर मैं खड़ा हूं उसका जो पूर्व वर्ष था या भूतकाल की अगर आप बात करें तो वहां के आंकड़े मुझे मिल चुके हैं, इसलिए वहां उन वर्षों के सामने मैं ए रिप्रेजेंट करूंगा एक्चुअल्स। अब एक और वर्षों के सामने कुछ वर्ड दिखते हैं जिसे हम आर ई कहते हैं, तो जरा उसे भी समझ लेते हैं। अब मान लेते हैं कि कहीं पर आपको ऐसा दिख जाता है 2019-20 R E, R E show करेगा रिवाइज्ड एस्टिमेट को, या फिर आप इसे कह सकते हैं पुनरीक्षित अनुमान। तो जरा समझते हैं, 2019-20 के लिए जो हम प्लान किए थे वह बीई पर दिख रहा होगा, लेकिन जरूरी तो नहीं कि जितनी प्लानिंग की गई थी वो सारी प्लानिंग फुलफिल हो गई होगी, वो सब सफल हो गए होंगे। जितने आंकड़े हमने डिसाइड किए थे, निर्धारित किए थे, हो सकते हैं उससे ज्यादा आए हों, हो सकते हैं उससे कम आए हों। तो जब आप ये डिसाइडेड जो आंकड़े थे, जब उसको आप रिवाइज करते हैं, फिर से देखते हैं कि जो हमने डिसाइड किया था उसमें हमारा कितना पहुंचा हुआ है, तब आप आर ई लिख देंगे 2019-20 को। तो अगर आपको महत्वता के आधार पर कोई आंकड़े पढ़ने हों और एक ही वर्ष है 2019-20 और 2019-20, लेकिन दोनों के सामने बीई और आरई क्रमशः दर्शाए जा रहे हैं, तो आप आरई को ज्यादा अच्छे से पढ़ेंगे क्योंकि अपडेटेड के साथ साथ में वह वास्तविकता भी दर्शा रहा है, क्योंकि वह रिवाइज फॉर्म पर, मतलब आपने रिवाइज किया है सारे आंकड़ों को, यह वास्तविकता और अपडेशन को भी रिप्रेजेंट कर ही रहा है। तो चलिए इस प्रकार से ये शब्दों के जाल से जो कंफ्यूजन होता है, आशा करते हैं कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए अब हम आते हैं इस प्रश्न के सही ऑप्शन के चयन पर। इस प्रश्न का सही उत्तर है सी, 1 और 2 सही। देखिए जब हम यहां पर बजट बनाते हैं तो कुछ हम यहां पर आंकड़े भी दर्शा देते हैं प्रश्नों के अलावा भी। चलिए जब भी बजट बनाया जाता है तो इन बजट को दो खातों पर विभाजित कर दिया जाता है, राजस्व खाता और पूंजीगत खाता, और दोनों ही खातों में प्राप्तियां और व्यय दर्शाए जाते हैं। ठीक इसी प्रकार से यहां पर दर्शाया जाएगा।
अब बात आती है कि इन दोनों में प्राप्तियां और इन दोनों में जो व्यय है, इन्हें किस आधार पर ये दो अलग-अलग खातों पे वर्गीकृत किया गया है। तो देखिए, जब भी राजस्व प्राप्ति आप सुने तो यह ध्यान कर लें कि यह वह प्राप्ति होगी जो सरकार पर लायबिलिटी क्रिएट नहीं करती, या फिर आप कह सकते हैं देयता का सृजन नहीं करती, या फिर आप और आसान से समझ सकते हैं कि सरकार की वह आय है जिसे सरकार स्रोत को पुनः लौटाने के लिए बाध्यकारी नहीं होगा। और साथ ही ये ऐसी प्राप्ति होगी जिसे अर्जित करने के लिए सरकार ने किसी भी प्रकार की संपत्ति की बिकवाली यहां पर नहीं दिखाई है। तो यह प्राप्ति या इस प्रकार की प्राप्ति हमें दिखेगी राजस्व प्राप्ति में। जैसे कि कर, कर राजस्व प्राप्ति का हिस्सा होता है, क्योंकि सरकार को यह कर के रूप में जो आय अर्जित हुई है इसे लौटाने के लिए करदाताओं को सरकार बाध्य नहीं है। ध्यान रखिएगा, पैसे लौटाने के लिए बाध्य नहीं है, लेकिन सेवाओं के रूप में तो बिल्कुल बाध्यता बनती है, वो भी नैतिकता के आधार पर। चलिए अब हम बात करते हैं पूंजीगत खाता की प्राप्ति किस प्रकार की प्राप्ति होती है। तो ठीक यहां पर के विपरीत स्थिति आपको दिखेगी, अर्थात अगर यहां पर लायबिलिटी नहीं बनाती, संपत्ति नहीं बेचती, तो यहां पर आपको दिखेगा कि सरकार की ऐसी आय जो सरकार पर लायबिलिटी बनाती है या फिर संपत्ति की बिकवाली से प्राप्त होती है। और उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं कि जो सरकार उधार और ऋण लेती है वो सरकार की पूंजीगत प्राप्ति का हिस्सा बनता है। तो चलिए इन थोड़ी सी जानकारी के बाद हम देखें तो यह आप ध्यान रखिए कि राजस्व प्राप्ति बहत्तर हजार आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए आप देख रहे हैं और ये वाकई में दस हजार दो सौ अट्ठाईस करोड़ राशि यहां पर बन रही है। तो चलिए अगर हम इसी में इन सारी चीजों को अगर फिट कर दें तो हमने क्या देखा कि 2018-19 के बजटरी एस्टीमेट पर हमें राजस्व प्राप्ति मिल रही है बहत्तर हजार आठ सौ सड़सठ दशमलव नौ सात करोड़। और अगर हम पूंजीगत प्राप्ति को देखें तो यह प्राप्ति हमें मिल रही है दस हजार दो सौ अट्ठाईस दशमलव एक छह करोड़। ठीक, तो यह हमने यहां पर दर्शा दिए। अब हम आते हैं हमारे दूसरे प्रश्न पर। 2018-19 बजटरी एस्टीमेट के लिए सरकारी व्यय संबंधित कथनों पर विचार करें। अर्थात यहां पर दिया गया है राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय के बारे में कुछ जानकारी। जानकारी रूपी इस कथन पर अगर हम नजर डालें तो देखने को मिलता है कि 2018-19 बजटरी एस्टीमेट में राजस्व व्यय चौदह हजार चार सौ तिरपन दशमलव नौ तीन करोड़ राशि अनुमानित है। और अगर आप पूंजीगत व्यय की बात करें तो इसमें लिखा हुआ है कि अड़सठ हजार चार सौ बाईस दशमलव छह दो करोड़ राशि अनुमानित दिख रही है। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो दोनों ही कथन गलत होते हैं और दोनों ही कथन गलत हो जाने के कारण हमें सही ऑप्शन के रूप में मिलता है ऑप्शन डी। तो अगर सही, अगर यह गलत है तो सही आंकड़े क्या हैं? यह आंकड़े एक दूसरे के साथ में एक्सचेंज कर दिए गए थे। अगर आप राजस्व व्यय के आंकड़े देखें तो राजस्व व्यय का आंकड़े आपको दिखेगा अड़सठ हजार चार सौ बाईस दशमलव छह दो करोड़ रुपए, और वहीं अगर पूंजीगत व्यय की अगर आप बात करें तो यह मिलेगा चौदह हजार चार सौ तिरपन दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए की राशि अनुमानित आपको होते हुए दिखेगी। देखिए, यह भी ध्यान रखिए कि यह राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय होता क्या है। जिस प्रकार से हमने प्राप्तियों का वर्गीकरण का आधार देखा, ठीक उसी प्रकार से इन व्यय के वर्गीकरण का आधार भी हम देख लेते हैं। राजस्व व्यय सरकार के वह व्यय होते हैं जिन व्ययों के माध्यम से सरकार किसी भी प्रकार की या सामान्य रूप से किसी भी प्रकार की पूंजी या संपत्ति का निर्माण नहीं करती। पूंजी एवं संपत्ति निर्माण से मेरा तात्पर्य है कोई ऐसा निर्माण जिससे सरकार आगे भविष्य में लाभ अर्जित करने की संभावना देखती हो। लेकिन पूंजीगत व्यय ऐसे व्यय होते हैं जिससे सरकार पूंजी निर्माण करती है। साथ ही अगर राजस्व व्यय की आप बात करें तो यह वह व्यय होते हैं जो उपभोग मूलक कहलाते हैं, अर्थात सरकार ने किसी चीजों का, किन्हीं सेवाओं का अगर उपभोग किया है तो उसके बदले सरकार को यहां पर खर्च करने पड़ेंगे। जैसे कि सरकारी कर्मचारियों के सेवाओं का उपभोग करने पर सरकार को वेतन देना होता है और यह व्यय सरकार दर्शाती है राजस्व व्यय पर। पूंजीगत व्यय पर निवेश, किसी राज्यों को या केंद्र सरकार को दिया गया उधार, ये सारी चीजें दर्शाई जाती हैं क्योंकि यह वो खर्चे होते हैं जिससे लाभ आने की संभावना सरकार देखती है। और सामान्य रूप से अगर आप देखें तो आप ऐसे समझ रहे होंगे कि राजस्व व्यय ज्यादा है, ये बुरा बात है क्योंकि इसमें पूंजी निर्माण नहीं हो रहा है। तो ध्यान रखिएगा कि हमारे देश में सरकार को उत्तरदायित्व तो समाज कल्याण करने का दिया गया है, लाभ अर्जित करने का नहीं। और भले ही हमारे राजस्व व्यय पर आपको देखने को मिले कि पूंजीगत आय से, पूंजीगत व्यय से बहुत ही ज्यादा है, लेकिन यह सरकार की अपने उत्तरदायित्व के निर्वहन के लिए आवश्यक है। सरकार को जिम्मेदारी दी गई है समाज कल्याण करने के लिए और समाज कल्याणकारी व्यय सरकार राजस्व व्यय पर ही दर्शाती है, या ये वही व्यय है जिससे सरकार यह समाज कल्याण कर पाती है। तो चलिए इस राजस्व व्यय की जानकारी के साथ ही हमने आंकड़े भी देख लिए कि अगर आप प्राप्तियां देखें राजस्व प्राप्तियों की तो बहत्तर हजार आठ सौ सड़सठ करोड़ दिखेंगे, वह है अड़सठ हजार चार सौ बाईस, और ठीक इसी प्रकार से आपको ये आंकड़े भी दिख रहे होंगे। जब आपसे प्रश्न पूछे सरकार की कुल प्राप्तियों पर, तो सरकार की कुल प्राप्ति के लिए आपको राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति को जोड़ देना होगा और कुल व्यय के लिए राजस्व व्यय और पूंजीगत व्यय को भी ठीक जोड़कर आपको दिखाना होगा।
तो चलिए यह जानकारी मिल जाने के बाद अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, पिछले वर्ष की तुलना में 2018-19 बजटरी अनुमान में कर राजस्व का कितना प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है? तो चलिए पहले हम कुछ जानकारी देख लें, फिर हम जाएंगे उत्तर तक। देखिए, एक राजस्व प्राप्ति की जानकारी आप और एड ऑन कर लेंगे कि इसमें आप ग्रोथ देख रहे हैं 6.25% का। राजस्व प्राप्ति को आगे चलकर और जब वर्गीकरण किया जाता है तो दो वर्गीकरण दिखता है, एक दिखता है कर और एक दिखता है गैर कर। कर एवं गैर कर की अगर आगे चलकर बाइफर्केशन देखें तो कर पर हमको देखने को मिलेगा राज्य का स्वयं का कर का अंश, स्वयं का कर अंश, और एक दिखेगा केंद्रीय करों से जो राज्य सरकार को अंश प्राप्त हुआ है। ठीक, तो इस तरीके से अगर आप देखें तो जब आप बहत्तर हजार करोड़ राशि आप अनुमानित किए हैं राजस्व प्राप्ति में, तो कर और गैर कर में इसमें कितने हिस्से बन रहे हैं, तो लगभग अगर आप देखें तो अड़तालीस दशमलव नौ आठ हजार करोड़ रुपए आपको देखने को मिलेगा। ठीक, और ठीक उसी प्रकार से ये तेईस दशमलव आठ तीन हजार करोड़ देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा, हजार करोड़ पर हम लेकर चले, इन दोनों को जोड़ देंगे तो बहत्तर हजार करोड़ राशि आपको दिख जाएगी। तो प्रश्न अब जो पूछा गया है, प्रश्न पूछा गया है कर पर। प्रश्न कहता है कितने प्रतिशत वृद्धि अनुमानित है। तो देखिए, जब आप सिर्फ कर पर अगर आप बात करें तो इनके कुछ फैक्ट्स हैं, जैसे कि तो करों के फैक्ट्स को अगर आप देखें तो यहां पर देखने को मिलेगा कि अड़तालीस दशमलव नौ आठ करोड़ राशि तो यहां पर कर के द्वारा दिख रही है भागीदारी राजस्व प्राप्ति में, और जो प्रतिशत वृद्धि है पिछले वर्ष की तुलना पर वह है सात दशमलव एक प्रतिशत। और भी कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े, तो पिछले साल यह वृद्धि इक्कीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत देखने को मिली थी। और साथ ही एक महत्वपूर्ण आंकड़े ये कि कर राजस्व का कुल राजस्व प्राप्ति पे सड़सठ दशमलव दो दो प्रतिशत हम भाग देख रहे हैं। तो यह है महत्वपूर्ण आंकड़े जो सिर्फ कर पर बने हुए हैं। क्या है, एक तो मनी अमाउंट, फिर उसके पिछले साल में कितनी वृद्धि हुई और पिछले के पिछले साल कितनी वृद्धि हुई, और सब हमने देखा कि कर कितना भाग बनाता है राजस्व प्राप्ति का। तो इस आधार पर हमारा जो सही ऑप्शन दिखता है वह है ऑप्शन सी 7.15 परसेंटेज। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है 2018-19 बजटरी अनुमान में कर राजस्व संबंधित कथनों पर विचार करें। कथन एक, कुल राजस्व प्राप्ति में कर राजस्व का प्रतिशत भागीदारी पैंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत अनुमानित है। कथन दो कहता है 2018-19 बजटरी अनुमान में राजस्व प्राप्ति में कर राजस्व की भागीदारी गैर कर राजस्व से कम है। और वहीं अगर आप देखें तीसरा कथन, तो कर राजस्व में राजस्व का या राज्य का स्वयं के कर का अंश का हिस्सा केंद्रीय करों के अंश से अधिक है। तो चलिए अभी तक की जानकारी के आधार पर हम कितने कथन की सत्यता जांच परख सकते हैं तो देखते हैं। पहला कथन के बारे में अगर देखा जाए तो यह गलत हो जाएगा, क्योंकि हमें पता है कि यह पैंतीस दशमलव सात दो नहीं बल्कि सड़सठ दशमलव दो दो प्रतिशत भाग है। दूसरे कथन की अगर हम बात करें तो राजस्व प्राप्ति में कर राजस्व की भागीदारी गैर राजस्व कम नहीं अपितु अधिक है। आप देख रहे होंगे कि अधिक का आप यहां पर साइन बना सकते हैं। तो दूसरा कथन भी समाप्त होता है। अब तीसरा कथन कहता है कर राजस्व में, अर्थात अब इन दोनों के फैक्ट्स पर आधारित यह कथन बन जाता है। तो जब तक इन दोनों के बारे में फैक्ट्स हमें ना पते हो, इनके आंकड़े ना पता हो, तब तक हम इन पर संबंधित कथनों की सत्यता नहीं परख सकते। तो चलिए कुछ हम यहाँ पर फैक्ट देख लेते हैं। जब बात हम करें स्वयं के करों का अंश, तो इसके क्या फैक्ट्स हैं। तो सबसे पहले हम मौद्रिक मूल्य ही अगर देखें तो यह अड़तालीस दशमलव नौ आठ हजार करोड़ में से स्वयं के करों का अंश बन जाता है छब्बीस दशमलव शून्य तीन हजार करोड़। और जब आप देखें कि यह मौद्रिक मूल्य कितना प्रतिशत भाग बनाता है कुल यहां पर कर राजस्व का, तो हमें दिखेगा तिरपन दशमलव एक चार प्रतिशत यह भागीदारी दर्शा रहा है। जब आप अगले इंपॉर्टेंट फैक्ट पर जाएं तब आपको यह दिखेगा छह दशमलव पांच एक प्रतिशत। यह क्या है? यह पिछले वर्ष की तुलना पर वृद्धि दर अनुमानित की जा रही है। अब फिर उसके बाद अगर आप देखें तो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है पैंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत, और यह फैक्ट बताता है और यह बताता है राजस्व प्राप्ति में स्वयं के कर का कितना भा, भागीदारी यहां पर बन रहा है, और यह हमें दिखेगा पैंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत। ध्यान रखिएगा, इन इस फैक्ट और इस फैक्ट से कंफ्यूज नहीं करेंगे। यह वाला फैक्ट कुल राजस्व प्राप्ति में कर के भागीदारी को बता रहा है और यह वाला फैक्ट कुल राजस्व प्राप्ति में स्वयं के करों के अंश की भागीदारी को दर्शा रहा है। तो चलिए अब हम आते हैं केंद्रीय करों के अंश संबंधित कुछ आंकड़ों पर, तब हम उस तीसरे कथन तक पहुंचेंगे। जब केंद्रीय करों के अंश तक हम पहुंचे तो हमें यह मौद्रिक मूल्य के रूप में दिखता है बाईस दशमलव नौ पांच हजार करोड़ राशि कुल कर में, और ये कुल कर पर कितनी प्रतिशत भागीदारी होगी तो छियालीस दशमलव आठ छह प्रतिशत भागीदारी है। अब वृद्धि है सात दशमलव आठ सात प्रतिशत, यह भागीदारी का प्रतिशत और यह वृद्धि का। अब चलिए तीसरे कथन पर देखते हैं कि तीसरा कथन कहता है कर राजस्व में राज्य के स्वयं के कर का हिस्सा केंद्रीय करों के अंश से अधिक है, तो बिल्कुल अधिक है। यहां पर आप देख रहे हैं छब्बीस हजार करोड़ के आसपास है और यहां पर बाईस हजार के आसपास है। तो चलिए इस प्रकार से हमारा सही ऑप्शन बन जाता है ऑप्शन डी, केवल तीन सही। अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर।
अगला प्रश्न कहता है, कुल राजस्व प्राप्तियों में राज्य के स्वयं के करों का कितना प्रतिशत भागीदारी अनुमानित है? तो मैंने आपको अभी यह बता ही दिया है और वह है पैंतीस दशमलव सात दो प्रतिशत, और इस तरीके से हम पहुँच जाते हैं सही ऑप्शन सी पर। चलिए अब हम आते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है, 2018-19 बजटरी अनुमान में गैर कर राजस्व संबंधी कथनों पर विचार करें। तो देखिए, अभी तक प्रश्नों पर हमने प्राप्तियाँ और व्यय संबंधित प्रश्न देख लिए, कर और कर के दोनों वर्गों पर संबंधित प्रश्न देख लिए। अब एक प्रश्न के आधार पर इस गैर कर राजस्व के आंकड़े भी हम एक बार फास्ट ट्रैक तरीके से देख लेते हैं। प्रश्न कहता है, केंद्रीय सहायता का अंश पंद्रह दशमलव सात हजार करोड़ राशि अनुमानित है। केंद्रीय सहायता का राजस्व प्राप्ति में प्रतिशत अंश है चौंतीस दशमलव दो एक प्रतिशत। केंद्रीय सहायता का प्रतिशत वृद्धि है पांच दशमलव नौ शून्य प्रतिशत। तो चलिए देखते हैं कुछ आंकड़े। देखिए, जब गैर कर राजस्व के हम देखें तो इसे दो वर्गों में बांट दिया जाएगा। एक बांटा जाएगा एक हिस्सा जो केंद्रीय सहायता से प्राप्त राशि को दर्शाएगा और एक होगा जो राज्य का स्वयं का गैर कर राजस्व दिखेगा। तो केंद्रीय सहायता पर अगर हम बात करें तो हमें यह दिख रहा है कि तेईस दशमलव आठ तीन हजार करोड़ हमें राशि यहाँ पर दिख रही है। उसमें से केंद्रीय सहायता पर पंद्रह दशमलव सात एक हजार करोड़ राशि बनते हुए दिखेगी। और यह कितना प्रतिशत भाग होगा इस गैर कर राशि का, तो यह प्रतिशत भाग हो जाएगा पैंसठ दशमलव सात नौ प्रतिशत। तो यह हो गई इस गैर कर में इसकी भागीदारी। और फिर उसके बाद एक और आंकड़ा लिख लीजिए कि यह पिछले साल की तुलना पर तीन दशमलव सात चार प्रतिशत वृद्धि यहां पर अनुमानित की गई है। और फिर उसके बाद हम आते हैं राज्य का स्वयं का गैर कर राजस्व के आंकड़ों पर। तो अगर आपने पंद्रह हटा दिया तेईस में से, तो यहां पर आठ दशमलव एक हजार करोड़ राशि हमें राज्य का गैर कर राजस्व के रूप में दिखेगा। और यह कितना प्रतिशत भाग होगा गैर कर का, तो इसका हमने प्रतिशत देखा चौंतीस दशमलव दो एक प्रतिशत। और वृद्धि कितनी अनुमानित की गई है, तो वृद्धि अनुमानित की गई है पांच दशमलव नौ शून्य प्रतिशत। तो चलिए इन जानकारी के आधार पर हम प्रश्नों में, तो इस जानकारी के आधार पर अगर इस प्रश्न का सही उत्तर हम देखें तो कथन एक तो बिल्कुल सही है, क्योंकि हम देख रहे हैं केंद्रीय सहायता का जो भाग है वह पंद्रह दशमलव सात हजार करोड़ राशि दिख रही है। लेकिन जब दूसरे कथन पर देखें तो दूसरा कथन गलत हो जाता है, क्योंकि यह भागीदारी पैंसठ दशमलव सात नौ है लेकिन दिया गया है चौंतीस दशमलव दो एक। एक प्रकार से इस प्रश्न पर कंफ्यूजन क्रिएट करने का प्रयास किया गया है। तीसरा कथन कहता है केंद्रीय सहायता का प्रतिशत वृद्धि पांच दशमलव नौ शून्य प्रतिशत अनुमानित है, तो वह भी गलत, क्योंकि यह अनुमानित है तीन दशमलव सात चार प्रतिशत। तो इस प्रकार से हमें सबसे सही ऑप्शन पर दिखता है ऑप्शन डी, केवल एक सही, क्योंकि कथन एक ही यहां पर सही है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है 2018-19 बजटरी अनुमान में राजस्व अधिक अनुमानित है। राजस्व अधिक कब बनता है? जब सरकार की राजस्व प्राप्तियां अधिक हो जाती है राजस्व वैसे, और यह बहुत ही अच्छे संकेत दर्शाता है किसी भी सरकार के बजट प्रबंधन पर। तो इस आधार पर अगर आप देखें तो राजस्व प्राप्ति ज्यादा हो जाता है राजस्व वैसे, तो हम राजस्व अधिक की स्थिति देखते हैं। ध्यान दीजिएगा, भारत सरकार के बजट पर यहां पर राजस्व अधिक नहीं, राजस्व घाटा दिखता है, अर्थात यह साइन कुछ विपरीत दिशा पर जा रहा होता है, अर्थात वह ज्यादा होता है प्राप्तियों से। तो जब हम राजस्व अधिक निकालें तो यहां पर हमको दिख रहा है बहत्तर दशमलव आठ छह कर, हजार करोड़, और यहां पर sixty eight thousand four hundred twenty two crore राशि यहां पर दिख रहा है, थाउजेंड करोड़। तो इस आधार पर अगर दोनों को हम सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो हमें जो आंकड़े यहां पर मिलेंगे वह मिलेगा चार हजार चार सौ पैंतालीस दशमलव पांच पांच करोड़, और यह है राजस्व अधिक की वास्तविक आंकड़े 2018-19 में जो अनुमानित किया गया था। ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने कहा कि ये राजस्व अधिक अर्थात किसी भी सरकार के बेहतर बजट प्रबंधन को दर्शाएगी, तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि यहां पर से हम देखकर यह निष्कर्ष निकालते हैं कि बजट प्रबंधन पर छत्तीसगढ़ सरकार पिछले कई सालों से अच्छा काम कर रही है। तो चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न कहता है 2018-19 बजटरी अनुमान के लिए विभिन्न प्रकार के घाटों पर विचार करें। पहला कथन, राजकोषीय घाटा सरकार पर उधारी एवं देवताओं को दर्शाता है, जो कि 2018-19 में नौ हजार नौ सौ संतानवे दशमलव दो सात करोड़ रुपए राशि अनुमानित है। राजस्व अधिक के बारे में हमने चर्चा कर लिया और हमको यहीं से पता चल गया कि कथन दो सही है। कथन तीन कहता है प्राथमिक घाटा राजकोषीय घाटा से ब्याज राशि घटाकर प्राप्त की जाती है, जो कि छह हजार दो सौ उनचास दशमलव आठ दो करोड़ अनुमानित है। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले कथन से। सबसे पहला कथन हमें कहता है कि राजकोषीय घाटा देयताओं को दर्शाता है। देखिए, जब राजकोषीय घाटा की बात करें या फिर इसे ही हम फिस्कल डेफिसिट कहते हैं, तो इसका इक्वेशन कुछ इस प्रकार से बन जाता है कि कुल व्यय से हम हटा देंगे कुल आय। ध्यान रखिएगा, जब हम यहां पर कुल आय लिख रहे हैं तब यहां पर उन राशियों को नहीं लिखा जा रहा है जो देयता का सृजन करती होंगी।
जैसे कि अगर कुल व्यय हम देखें तो कुल व्यय पर हम राजस्व व्यय भी लिखेंगे और पूंजीगत व्यय भी लिखेंगे। कुल आय पर हम राजस्व प्राप्ति तो पूरा लिखेंगे, लेकिन यहां पर पूंजीगत प्राप्ति में जो उधार या देयता सृजित करे ऐसे राशियों को हम नहीं लिखने वाले हैं। और हमारे आंकड़ों के आधार पर अगर हम देखें तो राजस्व व्यय कुछ अड़सठ दशमलव चार हजार करोड़ हम देखे थे, पूंजीगत व्यय हमें चौदह दशमलव चार पांच हजार करोड़ देखने को मिला था, राजस्व प्राप्ति हमने देखा था बहत्तर दशमलव आठ छह, और जब हम ऐसे राशियों को जिसमें उधार शामिल नहीं है तो यह तीन सौ चौदह करोड़ रुपए हमको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार से जब हम इस इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो जो हमें मनी वैल्यू आने वाली है वह है नौ हजार नौ सौ संतानवे दशमलव दो पांच करोड़। अब देखिए, हम इस राजकोषीय घाटा को सबसे बेहतर मापन के रूप में भी देखते हैं राजकोषीय नीति का, क्योंकि राजकोषीय घाटा पर सरकार की सभी व्यय और सभी आय को दर्शा दिया जाता है। यहां पर आपको कुल व्यय भी के आंकड़े भी दिख रहे होंगे और कुल ऐसी प्राप्तियों के भी आंकड़े दिख रहे होंगे जो सरकार पर लायबिलिटी क्रिएट ना करें। लेकिन जो ये राजकोषीय घाटा आता है यह दर्शा रहा होता है कि अभी इतने अमाउंट की और जरूरत है आपके कुल व्यय को पूर्ण करने के लिए। तो और जरूरत है मतलब ये कहां से आएंगे, तो ये आएंगे सरकार जब अपने ऊपर लायबिलिटी क्रिएट करे, देयता का सृजन करे, उधार के माध्यम से या फिर लोक लेखाओं से ऋण लेकर। तो इस प्रकार से जो पहला कथन कहता है कि उधारी एवं देवताओं को दर्शाता है, यह बिल्कुल कथन सही है और आंकड़े भी यहां पर सही हैं। चलिए दूसरे कथन पर हमने देख लिया है कि वो सही है। तीसरा कथन कहता है प्राथमिक घाटा राजकोषीय घाटा से ब्याज राशि घटाकर प्राप्त की जाती है। तो बिल्कुल जब आपको यह पता चल गया कि ये वह राशि है जो सरकार अपने ऊपर लायबिलिटी क्रिएट करके उधार लेकर या फिर विभिन्न माध्यमों से अर्जित करेगी, व्यवस्था करेगी ताकि कुल व्यय को पूर्ण कर सके। अब बात यह आती है कि इसे सामान्य रूप से हम उधारी वाले राशि भी कह देते हैं, क्योंकि ये पूरे अमाउंट का जब प्रबंधन किया जाएगा तो प्रमुख यहां पर कारक उधारी वाली राशि देखने को मिलता है। तो अब उधारी में इतने अमाउंट लेने हैं, लेकिन इतने उधारी वाले अमाउंट को हम इस्तेमाल कैसे करेंगे, यह अगला रिपोर्ट कार्ड होता है। क्योंकि जब भी आप उधार पर बात करें तो उधार लेना गलत नहीं होता। उधार लेने के बाद वह डिपेंड करता है अच्छा बुरा होना कि उसका इस्तेमाल किस तरीके से किया गया है। अगर उसका उपयोग उपभोग के लिए किया गया है, कंजप्शन के लिए किया गया है, तो आप उस उधार वाली राशि को नहीं चुका पाएंगे। लेकिन उधार में लिए गए राशि को अपने विकास के लिए आप ऐसे जगहों पर लगाएंगे जहां से आप कुछ लाभ अर्जित करें और साथ ही साथ जो उधार आपने लिया है उसे भी चुकता कर दें। तो ये सारी चीजें देखनी होगी कि उधार तो ले लिया गया, अच्छा है बुरा है, कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है, उसके लिए हमारा अगला प्रकार का घाटा देखने को मिलता है। तो प्राइमरी डेफिसिट या प्राथमिक घाटा फिस्कल डेफिसिट से जब हम इंटरेस्ट पेमेंट या ब्याज भुगतान वाली राशि को हटा देते हैं तब हमें देखने को मिलता है। तो राजकोषीय घाटा कितना था, तो हमने अभी देखा नौ हजार नौ सौ संतानवे दशमलव दो पांच करोड़। और ब्याज भुगतान, अब ये ब्याज भुगतान हमारे राजस्व व्यय पर आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि यह सरकार के वह व्यय हैं जो उपभोग मूलक हैं या परिसंपत्तियों का निर्माण नहीं कर रही हैं। और ब्याज में कितनी राशि का भुगतान किया गया है, तो तीन हजार सात सौ सैंतालीस दशमलव चार पांच। तो प्राइमरी डेफिसिट जो हमें मिलने वाला है वो छह हजार दो सौ उनचास दशमलव आठ दो करोड़ राशि हमको मिलने वाला है। और इस प्रकार से हमारा तीसरा कथन भी सही होता है और सही ऑप्शन के रूप में मिलता है ऑप्शन ए सभी सही। चलिए अब हम आते हैं क्वेश्चन नाइन पर। क्वेश्चन नाइन कहता है राजस्व व्यय के विभिन्न मदों का सभी अवरोही क्रम चुने, डिसेंडिंग ऑर्डर। तो सबसे सही है यहां पर ए, सबसे ज्यादा अमाउंट हमें अन्य पर देखने को मिलेगा, फिर वेतन भत्ते पर, पेंशन, ब्याज और मजदूरी पर, तो ऑप्शन ए इसका सही है। चलिए उसके बाद इस चैप्टर के लास्ट पेज पर एक टेबल बना होगा, पेज नंबर 60 पर, उसमें बहुत सारे प्रतिशत एक दूसरे की तुलना पर दर्शाए गए हैं, वह बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो उसी इंपॉर्टेंस के आधार पर कुछ प्रश्न हम भी यहां पर देख लेते हैं, सभी आंकड़ों पर नहीं, कुछ पर नजर डाल लेते। तो प्रश्न कहता है 2018-19 में राजस्व प्राप्ति कुल प्राप्तियों का कितना प्रतिशत भाग अनुमानित है। यह इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है इसके फैक्ट को याद करना, क्योंकि हमने दो प्रकार की प्राप्ति देखी है, राजस्व प्राप्ति और पूंजीगत प्राप्ति। राजस्व प्राप्ति में सरकार के आय के प्रमुख स्रोत होते हैं जिसे हम कर कहते हैं, और कर सरकार जो अर्जित करती है वो अपने राज्य के आर्थिक स्थिति के आधार पर ही करती है। अगर राज्य में रोजगार के अवसर बहुत हैं, बहुत सारे लोग रोजगार से संलग्न हैं, तो जाहिर सी बात है लोगों की आय सरकार की आय में वृद्धि को दर्शाएगी। तो राजस्व प्राप्ति जब भी आप कहें और बढ़ता हुआ राजस्व प्राप्ति उस भौगोलिक क्षेत्र का, उस देश का या राज्य का एक अच्छी आर्थिक स्थिति को दर्शाता है, इसलिए इस आंकड़े को पढ़ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और इस आधार पर अगर हम सही ऑप्शन का चयन करें तो ऑप्शन ए 87.69 प्रतिशत। चलिए अब हम यहां पर बात करते हैं राजस्व व्यय, राजस्व प्राप्तियों का कितना प्रतिशत भाग है। तो इसका सही उत्तर हमें मिलता है ऑप्शन सी पर 93.90 परसेंटेज। देखिए राजस्व व्यय, आपने राजस्व प्राप्ति अर्जित की, ये आपके आय के प्रमुख स्रोत थे। अब इस प्राप्ति से आपको अपने खर्चों को पूर्ण करना है, तो आप पहला खर्चा पूर्ण कर लिए राजस्व व्यय से जो उपभोग मूलक खर्चे थे, और उसके बाद आपके पास कुछ राशि बच जाती है जिसे हमने कहा था राजस्व अधिक 4445 करोड़ रुपए जो अनुमानित की गई थी। अब यह दर्शाता है कि भाई हमारी आय के प्रमुख स्रोत से हमने अपने उपभोग मूलक खर्चे समाप्त कर लिए, बची हुई राशि को अब हम पूंजीगत या फिर पूंजी निर्माण के लिए इस्तेमाल करने वाले हैं। तो कितनी राशि हमारे राजस्व व्यय ने ले लिया, अर्थात कितनी राशि बची हुई है पूंजी निर्माण के लिए, ये आंकड़े के रूप में आपको यह प्रश्न अपनी महत्वता दर्शा रहा होगा। और यह है ऑप्शन सी, जैसा मैंने बताया 93.90 प्रतिशत। अब बात करते हैं यहां पर कुछ केंद्र और राज्य सरकारों के बीच में जो वित्तीय संबंध है उस पर आधारित। देखिए, अभी यह मुद्दा बहुत ही ज्यादा सुर्खियों पर रहता है जब भी हम वित्तीय वितरण की बात कर रहे होते हैं, जिसमें संघवाद का सीधा असर देखने को मिलता है। तो इस आधार पर क्वेश्चन नंबर 12 अगर हम देखें, 2018-19 बजटरी अनुमान में राजस्व प्राप्तियों में केंद्र से प्राप्तियों का अंश है। देखिए, राजस्व प्राप्ति में हमें केंद्र के हिस्से कहां दिखे थे? केंद्र के हिस्से हमें दिखे थे एक कर वाले वर्ग पर, जहां पर हमने देखा था केंद्रीय करों का अंश, और एक मिला था हमें गैर कर राजस्व में, जहां पर हमने केंद्रीय सहायता के अनुदान को हमने जोड़ा था। तो इन दोनों पर ही पूछा जा रहा है कि राजस्व प्राप्ति में कितना बताते हैं, तो इसका सही आंसर है 53.07 प्रतिशत, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन कहता है केंद्र से प्राप्तियों में सहायक अनुदान प्रतिशत अंश है। तो केंद्र से प्राप्त राशि हमने देख ली, एक हमने देखा कर वाला और एक हमने देखा जो केंद्र से सहायता मिला था। तो इन दोनों मनी या दोनों अमाउंट पर केंद्र वाले का कितना प्रतिशत बनता है सहायता अनुदान का, इसका प्रतिशत है 40.64 प्रतिशत, ऑप्शन बी। तो चलिए अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न और इसके बाद एक और प्रश्न देखेंगे, वह दोनों ही प्रश्न बजटरी अनुमान 2019-20 पर आधारित है और यह इस चैप्टर से थोड़ा अलग जाता है, लेकिन इन प्रश्नों के माध्यम से मैं यह बताना चाहता हूं आपको कि जो आर्थिक सर्वेक्षण के चैप्टर 5 पर 2018-19 के बजटरी अनुमान आपको मिले हैं उसे तो पढ़ना ही है, लेकिन जो 2019-20 के बजट लाए गए उसमें जो आंकड़े हैं उसे भी पढ़ना होगा। तो कुछ महत्वपूर्ण आंकड़ों के साथ प्रश्नों को देखकर यह वीडियो समाप्ति की ओर ले जाते हैं। चलिए, क्वेश्चन कहता है 2019-20 बजटरी अनुमान में विभिन्न प्रकार के घाटों पर विचार करें। राजस्व अधिक एक हजार एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए अनुमानित है और राजकोषीय घाटा दस हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ अनुमानित है। देखिए, ये दोनों ही कथन सही हैं, लेकिन ये दोनों ही कथन कुछ अल्पकालिक नकारात्मक दिशा आपकी दिखा रहे हैं। ये बजट प्रबंधन पर देखें, जैसे कि अगर राजस्व अधिक पिछले साल मतलब 18-19 पर 4445 करोड़ था, लेकिन इस साल के लिए यह एक हजार एक सौ इक्यावन हो गया। अर्थात अब राजस्व अधिक में जो आपके पास राशि बच जाती थी, जिसे आप पूंजी निर्माण पर लगाते थे, वह बची हुई राशि की मात्रा अब कम होने की अनुमान आपने लगा लिए हैं। साथ ही जब यह कम हो जाएगा तब आपको खर्चों को पूर्ण करने के लिए कहीं और से राशि लाने पड़ेगी, अर्थात राजकोषीय घाटा भी बढ़ेगा, जो आप देख रहे हैं दूसरे कथन पर दस हजार आठ सौ इक्यासी, जो कि 18-19 में अनुमानित था नौ हजार नौ सौ संतानवे दशमलव दो पांच करोड़। तो इस प्रकार से ये दोनों ही कथन सही होता है। चलिए अगला प्रश्न कहता है 2019-20 बजटरी अनुमान के आधार पर राजकोषीय घाटा जीएसडीपी का कितना प्रतिशत भाग अनुमानित है? देखिए, जब भी हम जीएसडीपी पर बात करें तो जीएसडीपी दर्शाता है वहां पर वस्तुओं के उत्पादन की मात्रा को, उसके मौद्रिक मूल्य को, और उसी से हम सीधा लेकर आते हैं लोगों की रोजगार और लोगों की आय तक। लोगों की आय से सरकार को यहां पर आय होती है। तो आप अगर इतने अप्रत्यक्ष चेनों को हटा दें तो आप ये अनुमान लगा सकते हैं कि सरकार को आय जीएसडीपी के आधार पर होती है। इसीलिए कई बार हम टैक्स टू जीडीपी रेशियो जैसे भी प्रमुख आंकड़ों को याद करते हैं। तो जब आप यह देख लिए कि राज्य सरकार की जीएसडीपी के आधार पर आय होती है और आय के आधार पर ही उधार लिया जाता है, क्योंकि जब भी उधार लिया जाएगा यह ध्यान रखा जाएगा कि आपकी आय कितनी है, क्योंकि आप अपनी आय अपनी क्षमता से ऊपर आप उधार तो नहीं लेंगे जिसे आप चुकता ना कर पाए। तो इसलिए उधारी वाली राशि को आय के साथ में अगर आप बैलेंस करें और आय अर्थात सरकार की आय बैलेंस है अनुपातिक रूप पर अगर जीएसडीपी पर, तो आप एफडी या फिर फिस्कल डेफिसिट को जीएसडीपी के आधार पर ही कोट कर देते हैं और यह अभी शो हो रहा है दो दशमलव नौ नौ प्रतिशत। सही ऑप्शन डी। तो इस प्रकार से चैप्टर फाइव के क्वेश्चन हमने डील किए। क्वेश्चन सॉल्व करते समय यह ध्यान रखा गया गया कि ज्यादा से ज्यादा महत्वपूर्ण आंकड़े आप याद कर पाएं और, और आपके सामने से यहां पर एक तेज गति से Fast Track Revision मोड पर निकाल दिया जाए। आशा करते हैं इस वीडियो से आपको लाभ मिला होगा। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।